करला के राजपाल, श्री आरिफ महुम्मद खांग, मुख्य मंत्री सिमान पिनाराई विजियन जी, राज्य मंत्री मेरे साथ स्री वी मुरलिधरन जी, इस्रो परिवार के सभी सदस्षिकांग, नमस्कार। मैं अपनी बात सुरू करूँ इस पहले, मैं आप सबसे आगरा करूँगा, कि हमारे इन चार सांसिक साथियों के सम्मान में, हम सब स्टैनिंग ओवेशन दे करके, तालियों से उनको सम्मानिक करें, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, बहुत बहुत धन्यवार, हर राष्ट की विकास यात्रा में कुछ ख्षन ऐसे आते हैं जो वर्तमान के साथ ही आने वाली पीडियों को भी परिभाशित करते हैं आज भारत के लिए यह ऐसा ही ख्षन है हमारी आज की जनरेशन बहुत सवभाग्य शाली है जिसको जल, थल, नव और अंत्रीश में आइतियासी कामों का यश मिल रहा है कुछ समय पहले मैंने एउध्य में कहा था कि यह नए काल चक्र की शुरुवात है इस नए काल चेत्र में ग्लोबल आर्डर में भारत अपना स्पेस लगातार बड़ा बना रहा है और यह हमारे स्पेस प्रोग्रेम में भी साप साप दिखाए दे रहा है साथ यह पिछले वर्ष भारत वो पहला देश बना जितने चंद्रमा के साउथ पोल पर पिरंगा फैराया आज शिव शक्ति पॉइंट पूरी दुनिया को भारत के सामर्थ से परिचित करा रहा है अब विक्रम साराभई स्पेस सेंटर बे हम सभी एक और एत्यासिक सफर के साक्षी बन रहे हैं अपसे कुछ दिर पहले देश पहली बार अपने चार गगन यान यात्रियों से परिचित हुआ ये सिर्फ चार नाम और चार इंसान नहीं है ये एक सो चालीस करोड एस्पिरेशन्स को स्पेस में ले जाने वाली चार शक्तियां हैं चालीस वर्ष के बाद कोई भारतियां अंत्रिक्ष में जाने वाला है लेकिन इस बार टाइम भी हमारा है काउंट डाउन भी हमारा है और रॉकेट भी हमारा है मुझे खुशी है कि आज इन एस्टोनर्ट से मिलने उनसे बात्चीत करने और उन्हें देश के सामने प्रस्तूत करने का सौभाग मुझे मिला मैं इन साथियों को पूरे देश की तरप से बहुत बहुत बधाई देता हूं बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूं 21 सदी के भारत की सफलता में आज आपका नाम भी जुड़ गया है आप आज के भारत का विश्वास है आप आज के भारत का शवर्य है साहस है अनुशासन है आप भारत का गवरो भणाने के लिए अंतरीक्ष में तिरंगा लहराने के लिए पिछले कई वर्सों से दिन रात परिश्रम कर रहे हैं आप भारत की उस अमृत पीडी के प्रतिनीदी है जो चुनोतियों को चुनोती देने का जज़बा रखती है आपके कड़े ट्रेनिंग मॉडियूल में योग का एक बड़ा रोल है इस मिशन में हेल्दी माइन और हेल्दी बॉड़ी और इन दोनों का ताल में होना बहुत जरूरी है आप ऐसे ही जुटे रहिए डटे रहिए देश का अश्रिवाद आपके साथ है देश की शुबकामनाएं आपके साथ है आपको ट्रेनिंग देरे में जुटे इस्रों के गगनियान प्रोजेक्ट से जुड़े सभी साथियों को भी मैं अनेकों शुबकामनाएं देता हूँ लेकिन इसके साथ साथ कुछ चिंता भी बताना चाहता हूँ और हो सकता है वो बाते कुछ लोगों को कड़वी भी लग जाएं मेरी देश की जनता को और देश के खास करके मेडिया को मेरी करबद्ध प्रार्थना है कि जो चार साथी है उन्होंने लगातार पिछले कुछ वर्षों से तपस्या की है साधना की है और दुनिया के सामने चेहरा दिखाये भी न की है लेकिन अभी और भी बहुत कुछ करना बाकी है अब उनको बहुत कठीन कसोटियों से गुजरना है उनको अभी और अपने शरीर को मन को कसना है लेकिन हमारा देश का हम लोगों के जैसा स्वभाव है अब ये चार सेलिब्रिटी बन चुके है अब वो कहीं चाहते होंगे कोई आटोग्राप लेने के लिए दोड़ेगा अब उसको सेलफी भी चाहिए फोटो भी चाहिए आटोग्राप भी चाहिए अब जोड़ा मिडिया वाले भी डंडा लेके खड़े हो जाएंगे उनके परिवार जनों के बाल नोच लेंगे बच्पन में क्या करते थे यहां कैसे गए टीचर के पास चले जाएंगे स्कूल में चले जाएंगे याने एक ऐसा वातावन बन जाएगा कि इनके लिए वो साधना का कालखन में रुकावट आ सकती है और इसलिए मेरी करवद्ध प्रांथना है कि अब रियल स्टोरी शुरू हो रही है हम जितना उनको सहयोग देंगे उनके परिवार को सहयोग देंगे ऐसी कुछ चीजों में न उलच जाए उनका ध्यान एक ही रहे हाथ में तिरंगा है अंत्रीक्ष है एक सो चालिस करोर देशवास्यों का सपना है वही हम सबका संकल्प है यही भाव है इसलिए हम जितनी अनुकुलता करेंगे मैं समझता हूँ देश का सहयोग बहुत जरूरी है मेरे मिडिया के साथ्यों का बहुत जरूरी है अब तक एक नाम बार नहीं गए तो हमारा काम ठीक से चलता रहा लेकिन आप थोड़ी कठिनाई उनके लिए भी बढ़ जाएगी और हो सकता है उनको भी कभी मन कर जाए चलो यार एक सेलफी ले ले लेते तो क्या जाता है लेकिन सब चीजों से हमें बचके रहना होगा साथ्यों यहाँ इस कारकम से पहले मुझे गगनियार के बारे में भी विस्तार से जानकरिय दी गई अलग अलग एक्किप्मेंट की विशे में जानकरी दी गई उनके आपरेशन्स के विशे में बताया गया मुझे जानकर बहुत अच्छा लगा कि गगनियान में यूज होने वाले जादातर उपकरण made in इंडिया है कि कितना बड़ा संयोग है कि जब भारत दुनिया की top three economy बनने के लिए उडान भर रहा है उसी समय भारत का गगनियाद भी हमारे स्पेस सेक्टर को एक नई बुलंदी पर ले जाने वाला है आज यहाँ अनेक प्रोजेक्ट का लोकारपन भी किया गया है इनसे देश का वर्ल्ड क्लास टेकनोलोजी के खेत्र में सामर्थ तो बड़ेगा ही साथ ही रोजगार के भी नए अवसर बनेंगे और साथियों मुझे खुशी है कि हमारे स्पेस सेक्टर में विमेन पावर इस विमेन पावर को बहुत महत्व दिया जा रहा है चंद्रियान हो या गगनियान महिला विज्यानी को गिविना ऐसे किसी भी मिशन की कलपना भी नहीं की जा सकती आज पांच सो से अधिक महलाएं इस रो मैं लीडर्शिप पोजिशन पर है मैं यहां मौझूद सभी महला विज्यानिकों टेक्नीशन्स एंजिनियर्स की रदय से सराहना करता हूँ लेकिन इसके कान पूरू स्वर्ग नाराज नहीं हो जाए उनको तो मिलता ही रहता है अभी नदर्द साथियों भारत के स्पेस सेक्टर का एक बहुत बड़ा योगदान है जिसकी उतनी चर्चान नहीं हो पाती यह योगदान है यूआ पीडी में साइन्टिफिक टेंपरामेंट के बीज बोने का इस्तरों की सफलता देखकर कितने ही बच्चों के मन में यह बात आती है कि बड़ा होकर मैं भी साइन्टिस्ट बनूँगा पूर रोकेट का काउंटडाउन उसकी उल्टी गिंती लाखो लाख बच्चों को प्रेडित करती है हर घर में कांगेज के हवाई याज वड़ाने वादा जो एरोनोटिकल इंजीनिर है वो बड़ा होकर आप जैसा इंजीनिर बनना चाहता है साइन्टिस्ट बनना चाहता है और किसी भी देश के लिए उसकी युवापीडी की इच्छा शक्ती बहुत बड़ी पूंजी होती है मुझे आथ है जब चंद्रियान टू की लेंडिंग का समय था पूरे देश के बच्चे उस पल को देख रहे थे उस पल में बच्चों ने बहुत कुछ सीखा फिर आया पिछले साल 23 अगस का दिन चंद्रियान की सफल लेंडिंग ने युवा पीडी को एक नए जोच से भर दिया इस दिन को हमने स्पेस डे के तौर पर मान्यता दी है आप सभी ने देश को अपनी स्पेस जर्नी में भारत को उपलब्दियों के ऐसे एक से बढ़कर एक पल दिये है स्पेस सेक्टर में हमने कई रिकॉर्ड बनाए है पहले ही प्रयास में मंगल ग्रह तक पहुंचने की सबलता भारत को मिली एक ही मिशन में सौ से अधिक सेटिलाइट लॉंच करने वाला देश हमारा भारत है चंद्रियान के सबलता के बाद भी आपने कई उपलब्दियां हासिल की आपने आदित्य एलवन को पृत्वी से पंद्रा लाग किलोमेटर दूर सुरक्षित रुप से अपने और्बीट तक पहुंचाया है दुनिया के कुछी ऐसे देश ऐसा कर पाए है 2024 को शुरू हुए अभी कुछ हपते ही हुए है इतने कम समय में ही आपने एक्सपो सेट और इनसेट 3DS जैसी सबलता हासिल की है साथियों आप सभी मिलकर बविश्य के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोल रहे अनुमान है कि आने वाले 10 वर्षों में भारत की स्पेस एकोनोमी पाँज गुना बढ़कर 44 बिलियन डॉलर तक पहुँच जाएगी स्पेस के खेत्र में भारत एक बहुत बड़ा ग्लोबल कॉमर्सियल हब बनने जा रहा है आने वाले कुछ वर्षों में हम चंद्रमा पर एक बार फिर जाएगे और इस सफर्ता के बाद हमने अपने लक्ष और उचे कर लिये हैं अब हमारे मिशन टेकलोरजी की दरस्टी से और अधिक चलेंजिंग होगे हम चंद्रमा की सता से सैंपल जुटाएंगे और उन्हें पृत्वी पर वापस ले करके आएंगे इससे चांद के बारे में हमारी जानकारी और समझ और बहतर होगी इसके बाद शुक्र भी इसरों के लक्षों में से एक है ट्वेंटी थर्टी फाइव तक अंत्रीच में भारत का अपना स्पेस स्टेशन होगा जो हमें स्पेस के अज्यात विस्तार को जानने में मदद करेगा इतना ही नहीं इसी अमरित काल में भारत का एस्ट्रोनट भारत के अपने रोकेट से चंद्रमा पर भी उतर कर दिखाएगा साथियों 21 सदी का भारत विक्सित होता हुआ भारत आज दुनिया को अपने सामर्थ से चोका रहा है पिछले दस वर्षों में हमने लगबग 400 400 सेट्रिलाइट्स को लांच किया है जबकि इससे पहले के दस वर्षों में मात्र 33 सेट्रिलाइट्स लांच किये गए थे दस वर्षों पहले पुरे देश में मुश्किल से एक या दो स्टार्ट अप से आज इनकी संख्या दो सो पार हो चुकी है इन में से अधिकाओं स्टार्ट अप्स युवाओं द्वारा शुरू किये गए हैं आज इन में से कुछ लोग हमारे बीच भी मौजूद है मैं उनके वीजन उनके टैलेंट और उनकी उद्यमता की सराना करता हूँ हाली में हुए स्पेस रिफॉर्म्स ने इस सेक्टर को नई गति दी है पिछले हपते ही हमने स्पेस में एपडियाई पॉलिसी भी जारी की है इसके तहट स्पेस सेक्टर में 100% foreign investment को भी मंजूरी दे दी गई है इस रिफॉर्म से दुनिया के बड़े बड़े स्पेस संस्तान भारत आप आएंगे और यहां के युवाओं को पूरी दुनिया के सामने अपना टैलेंट दिखाने का मौका मिलेगा साथियों हम सबने मिलकर 2047 तक भारत को विख्षित राष्ट बनाने का संकल्प लिया है इस संकल्प को सिद्धी तक पहुंचाने में स्पेस सेक्टर की भूमी का बहुत बड़ी है और स्पेस साइन्स सिर्फ रोकेट साइन्स नहीं है बनकि यह सबसे बड़ी सोशल साइन्स भी है स्पेस टेक्नोलोजी से सुसाइटी को सब जदिक लाब होता है सबको लाब होता है आज हमारी डेली लाइफ में जो भी टेक्नोलोजी यूज होती है उसमें स्पेस टेक्नोलोजी का बहुत बड़ा रोल है खेती में फसल की देख देख हो, मौसम की जानकारी हो, साइक्लाउन और दूसरी आपदाएं हो, सीचाई के साधन हो, गाड़ी चलाने में बदद करने वाली मैप हो, ऐसे अनेक काम सेटलाइट डेटा से ही होता है भारत के लाखों मचवारों को, नाविक द्वारा, सटिक जानकारी मिलने के पीछे भी स्पेस की ताकत है, हमारे सेटलाइट्स, हमारे बॉर्डर को सेफ रखने में भी मदद करते हैं तो दूर सुदूर इलाकों में एजुकेशन, कॉम्मिकेशन और हेल्ट सर्विसेज पहुचाने भी भी वो भर्चसक मदद करते हैं इसलिए विक्सीद भारत के निर्मान में आप सभी की, इस्रो की, पूरे स्पेस सेक्टर की बहुत बड़ी भूमी का है मैं एक बार फिर आप सभी को अनेक अनेक शुबकामनाय देता हूँ तीम गगनियान को विशेश रुप से 140 करोड देश स्वास्यों की तरफ से शुबकामनाय देता हूँ फिर एक बार आप सब को शुबकामनाय देते हुए बहुत बहुत धन्यवाद